और आज दोस्तों हम बात करेंगे कुछ सैपलिंग्स के अपडेट के बारे में। मुझे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे कि अगर आपने बीज लगाए हैं तो उनका अपडेट भी दिखाइएगा। और आप देख सकते हो पहले मैंने एक वीडियो बना दी है, आपने देखी होगी पक्का, अगर नहीं देखी तो आप जाके चेक कर सकते हैं। ये जो दोस्तों पहले आप देख सकते हो ये है हमारे पास पेटूनिया। पेटूनिया का दोस्तों बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। सिर्फ ये चीज़ रहती है मुझे थोड़ा सा, क्योंकि जब हम मैं अक्टूबर में ग्रो करता हूँ सैपलिंग तो थोड़ी सी गर्मी होती है बीच में। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप दूसरे हफ्ते में ही ट्राई कीजिए। पर हमारे यहाँ पे ठंड हो गई थी लगभग अच्छे से, जो टेम्परेचर है रात को ठंडा होना शुरू हो गया था, जो इनकी रिक्वायरमेंट है। और सभी जो पौधे हैं देख सकते हैं दूसरे तीसरे लीफ पे आ गए हैं। और पंद्रह दिनों बाद हम इसकी ट्रांसप्लांटिंग कर देंगे जब ये ऐसी स्टेज पे पहुँच जाएंगे। और इसके साथ ही दोस्तों ये है पेंजी, और पेंजी के साथ है दूसरा रेगुलर मिक्स पेटूनिया जो मैंने गार्डन दोस्त की वेबसाइट से परचेज़ किया है। और ये पेंजी भी वहाँ से ही आए हैं। और पेंजियाँ थोड़ा सा टाइम ले लेते हैं, अगर आपके बीज नहीं ग्रो हुए हैं तो टेंशन मत लीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम लेते हैं, बीस दिन भी ले लेते हैं। जब इनका टेम्परेचर आएगा ये अपने आप ही उग जाएंगे। और ये है दोस्तों हमारे पास डॉग फ्लावर, जो डबल डॉग फ्लावर है, एंटी राइनम मैडाम बटरफ्लाई इसकी वैरायटी का नाम है, जो मैंने लगाई है। और उसमें से जो भी बीज आए हैं आपके सामने हैं। और दोस्तों ये है हमारे पास साइनरेरिया। साइनरेरिया के आपने फूल देखे होंगे, अगर आपने नहीं देखे हैं मेरी वीडियो चेक जाके चेक कर सकते हैं, या फिर सर्च करें how to grow cineraria garden villa, वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि मैंने बहुत बढ़िया वीडियो इनके लिए बना रखी है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। और दोस्तों ये है हमारे इम्पेशंस। इम्पेशंस में भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें प्रॉब्लम आती है। इम्पेशंस का भी सेम ही चीज़ है, अगर आप अच्छा Potting Mix इनके लिए यूज़ करोगे और साथ में इनको ठंड में ग्रो करोगे तभी ये अच्छे से ग्रो होंगे, अदरवाइज़ आपके बीज ग्रो नहीं होंगे, क्योंकि इनकी भी स्पेसिफिक कंडीशंस होती हैं। इम्पेशंस को तो मैं पूरी शेड में रखता हूँ क्योंकि इसको धूप पसंद नहीं है, चाहे सैपलिंग्स हो चाहे पौधा हो। और प्राइमुला मैंने कल परसों ही ग्रो किया है, एक मैंने नीचे ग्रो कर रखा है, थोड़ा सा टाइम लेता है प्राइमुला। और ये जो है हमारे पास पेटूनिया मिक्स, ये भी petunia I think Bravo mix है शायद, जो मैंने इनसे ही लिया था। और आप देख सकते हो दूसरे पेयर पे पहुंच गया है। और यह है कालसुलारिया, जिसको हम लेडी पर्स भी बोल देते हैं। इसके जो पौधे के फूल हैं वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट स्ट्रक्चर होता है उनका, जो यूनिक शेप होती है, इसके लिए मैंने इनको ग्रो करता हूँ। और पौधे बहुत महंगे आते हैं और इसके बीज भी थोड़े से कॉस्टली होते हैं, पर लग सभी जाते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इनको लगाया है, ये भी मेरे से सात से दस दिन लेते हैं जैसे ग्रो होने के लिए। और ये है दोस्तों बेलीज़, आप सैपलिंग्स देख सकते हो बेलीज़ की, ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। और दूसरा है हमारे पास लिसियांथस। लिसियांथस मैंने एक महीना पहले लगाया था और अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी स्लो इसकी ग्रोथ रहती है। पर ये एक चीज़ है लिसियांथस में मैंने देखी है, अभी जो मेरे पास पुराने बीज पड़े हैं वो भी अभी जो पौधे पड़े हैं पुराने पौधे लास्ट ईयर के, वो भी अभी चल रहे हैं। और ये जो पौधे हैं चाहे जितनी मर्जी बारिश हो जाए फंगस इनको बिल्कुल भी नहीं लगती है। और सिर्फ एक चीज़ रहती है, अगर आप कोई पौधा लगाते हो उसके जो लीव्स हैं वो कोकोपीट से टच नहीं होने चाहिए। और दूसरा है हमारे पास पेटून एंटीराइनम, और ये है मेरे पास जो जो डाइंथस डबल कार्नेशन जैसे इसको बिल्कुल फूल आता है, बहुत अच्छा होता है। आप जो भी मैं आपको नाम बता रहा हूँ, आप ये नाम सर्च करके मेरे चैनल पे जा सकते हैं, आपको सभी के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी। और ये जो है बेलिस हाबा, बेलिस हाबा भी बेलिस की वैरायटी है, इसका आप सर्च करके देख सकते हैं। और यह है पेटूनिया डबल, जिसमें बहुत बड़े-बड़े फूल आते हैं और इसका जो पौधा है आजकल साठ से सत्तर रुपये का एक गमले में मिलता है। तो बीज लगाने मुझे ज़्यादा बेहतर रहते हैं। मैंने इसके दो पैकेट लगाए थे जिसमें करीब पैंतीस से चालीस बीज होंगे और उनमें से जर्मिनेट जितने हुए वो सभी हो गए थे अराउंड दो तीन बीज के अलावा। और उसके बाद जो अभी बचे हैं आपके सामने है। और ये है एराइसिमम, इसके बीज भी बहुत सस्ते हैं और इसकी जर्मिनेशन हंड्रेड परसेंट है, इसके लिए मैंने इसको ग्रो किया हुआ है। अभी हम दूसरे देख लेते हैं जो बड़े पौधे हैं। ज़्यादातर प्रॉब्लम इसमें ही आती है जो मैंने आपको दिखाया है, और आप इनके बारे में ही पूछते हो कि हम कैसे ग्रो करें। इसके लिए मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है, शायद यूट्यूब की रिकमेंडेशन आपको नहीं हुई होगी क्योंकि उस पर व्यूज़ भी बहुत कम है, क्योंकि मैंने सोचा था कि बहुत सारे लोगों को वो वीडियो चाहिए थी। और आप अभी जाके चेक कर सकते हैं। और यह है दोस्तों आइस प्लांट, जिसको हम एसेम्ब्रियंथम कह देते हैं, ये डिमॉर्फोटिका और ये एलाइसम और ये है हमारे पास बालसम। और ये है दोस्तों इंका मैरीगोल्ड, ये इंका का अलग कलर है, इसका मैंने साथ में टैग लगाया हुआ है। वैसे इसका मुझे कलर अभी देखना पड़ेगा, ये इंका मिक्स है और ये जो कलर है इसका भी मैंने टैग लगाया था, ये भी अलग है कलर। और ये है ऑरेंज, ये येलो होगा शायद और ये गोल्ड होगा। और ये है मेरे पास बोनाजा मिक्स या स्ट्रॉबेरी फॉरेस्ट मैरीगोल्ड, और ये है मेरे पास बोनाजा मिक्स। और दूसरा है मेरे पास कैलेंडुला, इस कैलेंडुला का बहुत अच्छा कलर है, आपको मैं दिखाऊंगा जब इस पे फूल आएंगे। और अभी फ़िलहाल के लिए अच्छे से ग्रो कर रहा है। इसमें जब आप देख सकते हो ये जो कर्लिंग की समस्या आती है, इस वक्त आपको पानी कम देना चाहिए इसको। अगर आप पानी ज़्यादा देते हो फिर ये ऐसे करना शुरू कर देता है। अभी मैं इसका पानी थोड़ा सा रोकूंगा जिसके साथ ये सही हो जाएगा। और ये है हमारे पास गज़ेनिया, सभी का फेवरेट है ये, बहुत सारे हमारे व्यूअर्स लगाते हैं, सबसे ज़्यादा बिकता भी ये है। मैंने उनसे पूछा था कि गज़ेनिया के लिए बहुत सारे लोग डिमांड करते हैं। और नेक्स्ट ईयर होपफुली कि आपको चार या पांच वैरायटीज़ गज़ेनिया के देखने को मिलेगी, इंपोर्टेड जो भी आती हैं। देखिए एक मैं आपको चीज़ बताना चाहूँगा, जब भी आप कोई इंपोर्टेड बीज लगाते हो उसका आपको रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट नहीं मिल सकता है। सबसे पहली चीज़ होती है कि आपका कंडीशंस रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिपेंड करता है। और दूसरा मैंने नर्सरी वालों से भी पूछा था, जो ग्रीन हाउस वाले होते हैं, जो सभी सैपलिंग्स प्रोड्यूस करते हैं, वो कहते हैं कि हमारा भी ज़्यादा से ज़्यादा seventy five to eighty percent seed germinate होता है अगर हम उसको सही कंडीशंस में लगाते हैं। जैसे आप देख सकते हो ये सनफ्लावर है और ये जीनिया है और ये है हमारे पास ड्वार्फ डेलिया। डेलिया की भी बहुत अच्छी जर्मिनेशन है, दूसरे पेयर पे निकल चुका है और इसको हम जल्द से जल्द ट्रांसप्लांट करने की कोशिश करेंगे।
और यह है दोस्तों मेरा फेवरेट प्लांट स्टॉक। स्टॉक आपको ज़रूर परचेज़ करना चाहिए, आप एक बार ग्रो करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें फूल बहुत बढ़िया क्वालिटी के आते हैं। और ये है दोस्तों हमारे पास जीनियास। जीनिया के बाद है हमारे पास ये है डायंथस, डायंथस के बाद है ये एस्टर। हमारे पास बहुत सारे जो पौधे हैं हम अभी लगा सकते हैं। जीनिया का देखिए, मैंने दो दिन पहले इनको पानी डाला था और ये पहले पेयर ऑफ लीव्स पे थे, दूसरे पे आ गए। अभी मुझे जल्दी से इनकी ट्रांसप्लांटिंग करनी पड़ेगी और पहली बात ये इनको ट्रांसप्लांटिंग पसंद नहीं है, बहुत ध्यान से करना पड़ेगा जिसके साथ इनकी रूट्स हैं एक्सपोज ना हो। और ये हमारे पास डेंथ है, ये स्पेशल वैरायटी का डेंथस, अभी देखते हैं इसको कैसे फूल आएंगे, उसके बाद ही पता चलेगा। वैसे इसके बड़े बड़े फूल होते हैं, मैंने देखा है, चीबा वैरायटी का नाम है इसका, और फ्लोरा नोवा के इसके सीड्स होते हैं, बाहर से बीज आते हैं इसके, और छोटा साइज़ होता है, बहुत बड़े बड़े फूल होते हैं इसके। और यह है जीनिया और यह है एस्टर। एस्टर में बहुत अच्छे से फूल आ रहे हैं, सॉरी जो पत्ते आ रहे हैं अभी, फूल बाद में आएंगे इनके। और यह है फ्लॉक्स। फ्लॉक्स में क्या हो गया था कि मैंने, ये मेरे से बहुत ज़्यादा गलती होती है और मुझे बहुत बुरा लगता है काफ़ी बार कि क्या होता है, मैं जल्दी जल्दी से बहुत तेज़ी से इनको पानी दे देता हूँ, जिसके कारण क्या होता है काफ़ी जो जड़ें हैं वो बाहर आ जाती हैं और बाद में जब पौधा मरता है फिर बहुत ज़्यादा रिग्रेट होता है कि उस वक्त पानी सही देना चाहिए था। आप ये गलती मत करिए। और दूसरी चीज़ ये है कि मैंने गलती से सभी ऐसे बीज लगा दिए हैं इस ट्रे में, किसी की रिक्वायरमेंट पानी की ज़्यादा है, किसी की कम है। जैसे जीनिया बहुत ज़्यादा पानी पीता है, इनको पानी कम चाहिए। जब मैं पानी देता हूँ मुझे सभी को देना पड़ता है, इसीलिए। और यह है ब्लैक पेंजी और यह है डेंथस ब्लैक, इसका जो प्लांट का फूल आएगा मैं आपको दिखाऊंगा, बहुत अच्छा फूल रहता है। तो आप ये पौधे अभी भी लगा सकते हैं। आपको नवंबर बीस के आसपास तक आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम पड़ा है, आप अभी भी इनको सीड से लगा सकते हैं। और आप ये टेंशन मत लीजिए कि आपके बीज नहीं उगेंगे या फिर आपके बीज उगाने में अगर आप अभी उग भी गए तो आपके पौधे फूल देने में लेट हो जाएंगे। जनवरी में सभी फूल निकाल देते हैं according to the season, so आप ज़रूर इनको ग्रो कर सकते हैं। ये ल्यूपिन है, ये ल्यूपिन भी बहुत खास वैरायटी है, इसका मुझे फूल नहीं अभी पता कैसा आएगा, आपके लिए मैं वीडियो बना दूंगा जब इस पर फूल आएगा। सो, ये दोस्तों कुछ अपडेट था। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। और इसके अलावा अगर आपको कोई और प्लांट के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये सभी जरबेरा पड़े हैं, इनको मैं अभी निकाल कर यहाँ पे रखूँगा। ये आज मैं मैरीगोल्ड लेकर आया था नए, ज़रूर बताइएगा आपको कैसे लगी। ये सिर्फ मुझे बीस रुपये का एक पौधा मिला है। और आपको मैं इसकी ये देखें कितने ज़्यादा ये हेल्दी प्लांट है। ऐसे हेल्दी प्लांट कभी-कभी ही मिलते हैं, आप देखें। और इन पे अभी तो और फूल आएंगे, ये तो सिर्फ शुरुआत थी। मैं ऐसे चुनकर लेकर आऊँ जो पौधे अभी फूल खिलने जिनके रहते हों, जिनके आगे जाके फूल खिलें। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई और क्वेश्चन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।